Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacy law and ethics का चैप्टर नंबर 11, जहां हम लोग पढ़ने वाले हैं मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ pregnancy. तो इस टर्म्स के बारे में तुम लोग काफी हद तक जानते होंगे, जिसको शॉर्ट टर्म में हम लोग एन एमटीपी भी कहते हैं, ठीक है ना। तो ये मेडिकल टर्मिनेशन, टर्मिनेशन का मतलब क्या होता है? खत्म करना। मेडिकल मतलब मेडिकल टर्म में खत्म कर देना किसको? pregnancy को। यानी कि यहां से एक बात क्लियर हो जाती है कि pregnancy को खत्म करने का मतलब क्या है? आप बच्चे को गिरा रहे हैं, ठीक है। किन हालात में, किन कंडीशन में गिराएंगे, ये एक वैध मतलब लीगल होना चाहिए, अदरवाइज केस हो जाता है, ठीक है ना। बच्चा गिराना गैर कानूनी है अपनी इंडिया में, बच्चे को आप गिरा नहीं सकते हैं। तो किन कंडीशन में आप बच्चे को गिरा सकते हैं, किन कंडीशन में बच्चे को आप टर्मिनेट कर सकते हैं, टर्मिनेशन ऑफ pregnancy, pregnancy को खत्म कर सकते हैं, ठीक है। वही सारे रूल्स के बारे में है, यहाँ पर एक्ट एंड रूल आ गया था। कुछ यहाँ हम समझेंगे जो अपने सिलेबस में बेसिक अंडरस्टैंडिंग की ये एक्ट है क्या, और साइलेंट फीचर ऑफ अमेंडमेंट, जो अमेंडमेंट हुए हैं उसके कुछ साइलेंट फीचर को समझने की कोशिश करेंगे। तो आओ देखते हैं यहाँ पे फटाफट। तो इंट्रोडक्शन की बात करें अगर हम लोग, तो इंट्रोडक्शन कहता है कि medical termination of pregnancy is refers, यानी कि मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ pregnancy का मतलब है as the induction of abortion. Induction मतलब कोई चीज शुरू कर देना, कोई चीज इंड्यूस करना, यानी कि पैदा करना। क्या चीज हम यहाँ बना रहे हैं, क्या चीज हो रही है, अबॉर्शन हो रहा है। अबॉर्शन को इंड्यूस करेंगे, क्योंकि अबॉर्शन कराया नहीं जाता, इंड्यूस कराया जाता है। करती हमारी बॉडी है, हम बॉडी को स्टिमुलेट कर देते हैं कि वो बच्चे को गिरा देती है, इसीलिए वर्ड आया है इंडक्शन, ठीक है। The induction of, यानी कि एक तरह से कह लो कि शुरुआत करना, ठीक है, इंड्यूस करना। हम लोग बिना बच्चे को हम लोग नहीं गिरा रहे, हम बॉडी को कुछ ऐसे केमिकल देते हैं कि बॉडी खुद गिरा देती है, यानी कि हम बॉडी को उकसा रहे हैं, इसीलिए वर्ड आया है इंडक्शन, ठीक है ना। तो induction of abortion may be legal and illegal, legal भी होता है, इलीगल भी होते हैं। There are many countries in the globe, इस दुनिया में बहुत सारी कंट्रीज हैं वेयर, जहां पर the abortion is not yet legalised, abortion को लीगलाइज नहीं किया गया, हमारी कंट्री में लीगलाइज है, ठीक है ना। In India the abortion was legalised by medical termination of pregnancy act of 1971, ठीक है ना। क्यों? भ्रूण हत्याएं बहुत होती हैं अपनी कंट्री में, है ना। फीमेल चाइल्ड होती है तो गर्भ में मार दिया जाता है, तो ये लाना पड़ा हमको एक्ट, और भी कई सारे कारण है, समझेंगे यहाँ पर। तो 1971 में ये एक्ट लाया गया और लीगलाइज कर दिया गया। अगर आप बिना वजह pregnancy को टर्मिनेट करते हैं तो आपको सजा होगी। And has been enforced in the April 1972। तो ये डेट्स जो कि वन मार्क्स क्वेश्चन पूछी जा सकती हैं, तो तुमको याद रखनी है कि कब इन्फोर्स लागू हो गया, कब लाया गया। डेफिनेशन की बात करें तो डेलिबरेट, डेलिबरेट का मतलब जानबूझकर, ठीक है, okay. Deliberate termination of pregnancy, pregnancy को जानबूझ के टर्मिनेट करना दवा की हेल्प से, either by medical, surgical and surgical method, या तो मेडिकल और सर्जिकल मेथड से, before the viability of the foetus, इससे पहले कि फीटस वायबल हो जाए, है ना। फीटस मतलब भ्रूण होता है बेटा, भ्रूण मतलब एक सेल टाइप का चीज रहती है जब उसमें पूरा बच्चा नहीं बना होता अभी तक, ठीक है ना। तो वायबिलिटी मतलब जब तक अगर हाथ पैर निकल आते हैं तो पूरा फिर बच्चा बन जाता है, फिर तो एकदम सजा है, ठीक है ना। तो वायबिलिटी ऑफ फीटस, इससे पहले कि वो फीटस जो है, वो जो भ्रूण है जिसमें अभी हाथ पैर आंखें वगैरह नहीं बनी है, ठीक है, उसको हम लोग टर्मिनेट करना चाह रहे हैं, is called induction of abortion, ठीक है ना। तो हम लोग pregnancy को डेफिनेशन क्या है, डेलिबरेट यानी कि जानबूझ करके टर्मिनेट करना pregnancy को आइदर बाय मेडिकल और सर्जिकल मेथड, ठीक है ना। यहाँ पे हम कर देंगे आइदर है तो और आ जाएगा यहाँ पर मेडिकल और surgical method before the viability of foetus is called induction of abortion. Clear हो गया। Now medical termination of pregnancy act 1971, इसके बारे में कुछ बेसिक कंसेप्ट समझना है हमको, समझते हैं। The Indian abortion law, जो इंडिया का अबॉर्शन लॉ है, falls under the medical termination of pregnancy act, MTP act. India का जो अबॉर्शन लॉ है, अगर आपको अबॉर्ट करना है, बच्चे को गिराना है, तो किस एक्ट के अंदर होगा? Medical termination of pregnancy act के अंदर होगा, which was enacted by Indian parliament, जो कि इंडियन पार्लियामेंट के द्वारा लागू किया गया, इनेक्ट किया गया, इनेक्ट किया गया in the year 1971 with the intention, इस मंशा से, इंटेंशन मतलब इस मंशा से कि reducing the incidence of illegal abortion, इस मंशा से लाया गया, इस इंटेंशन से लाया गया कि जो इलीगल अबॉर्शन हो रहे हैं वो रुक जाएं, एंड कॉन्सिक्वेंट मैटरनल मॉर्टेलिटी, और जिसकी वजह से और परिणाम स्वरूप इलीगल मतलब क्या, गांव देहात में देखा था कि, अ, पहले बहुत होता ना भ्रूण हत्या, पता चल गया लड़की है तो कुछ दवा दे दी, बच्चा गिर गया, पता चला माँ को भी नुकसान हो रहा है सेहत का, पता चला मदर की भी डेथ हो जा रही है, इलीगल तरीके से कर रहे हैं, डॉक्टर की देखरेख में नहीं कर रहे हैं। तो क्या बोल रहा है, ठीक है, रिड्यूसिंग द इंसिडेंस मतलब घटनाएं किसकी, इलीगल अबॉर्शन की, एंड कॉन्सिक्वेंट और परिणाम स्वरूप जो इलीगल अबॉर्शन होता है उसकी वजह से जो उसका जो परिणाम होता है मैटरनल, माँ की जो मौत हो जाती है, मॉर्टेलिटी एंड मॉर्बिडिटी, या माँ बीमार पड़ जाती है, उसको कम करने का इरादा है, मंशा है। The MTP act केम आती है या आई इनटू इफेक्ट फ्रॉम 1 अप्रैल 1972, डेट याद रखेंगे, and was amended time to time, और समय समय पर उसको अमेंड किया गया, उसमें कुछ चेंजेस किए गए, ठीक है। In the year 1975, 2002 and latest किया गया 2021 में। Recently the Supreme Court permitted a rape survivor, पहले ऐसा नहीं था, अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने अलाउ किया है कि जो रेप सर्वाइवर है, किसी, अ, फीमेल का रेप हुआ है और वो बच गई है, मरी नहीं है, जिंदा है, और तो वो टर्मिनेट कर सकती है अपनी pregnancy को एट 24 वीक। कई बार ऐसा होता है जो रेप विक्टिम्स होती हैं उनको पता नहीं चलता कि वो प्रेग्नेंट है, तो काफी टाइम के बाद पता चलता है कि वो प्रेग्नेंट है, ठीक है ना। तो 24 वीक डेट, इस डेट टाइम को बढ़ाया गया है कि अगर 24 वीक तक आपको पता चल जाता है कि आप प्रेग्नेंट हो तो आप उसको जो रेप विक्टिम है उस बच्चे को गिरा सकते हैं, which is beyond the permissible 20 weeks limit prescribe under the medical termination pregnancy act 1971। 1971 में क्या था, केवल 20 वीक तक ही था, लेकिन यहाँ पर क्या है 24 वीक, यानी कि एक महीना और बढ़ा दिया गया, 4 हफ्ते और बढ़ाया गया इसमें। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? अब इस एक्ट के अंदर कुछ डेफिनेशंस है, करंट डेफिनेशंस, ठीक है। गार्जियन से इस एक्ट में क्या मतलब है? Guardian means a person having the care of the person of minor और ए ल्यूनेटिक। ल्यूनेटिक का मतलब होता है पागल, जिसका दिमागी हालत सही नहीं है, ठीक है। तो गार्जियन यहाँ पे किसको समझा जाएगा? जो देखरेख करता है माइनर की, माइनर मतलब जो 18 से नीचे है या जिसकी दिमागी स्थिति सही नहीं है। ल्यूनेटिक का मतलब has the meaning assigned to it in section 3। Section 3 में इसका मीनिंग असाइन किया गया ऑफ इंडियन ल्यूनेटिक एक्ट। जो इंडियन ल्यूनेटिक एक्ट है उसमें सेक्शन 3 में बोला गया है it means a person who is mentally ill, ऐसा इंसान जो दिमागी तौर पर इल है, बीमार है, इल मतलब बीमार। Minor, minor means a person who under the provision of the Indian majority act, ठीक है, इंडिया का एक मेजॉरिटी एक्ट है कि कौन लोग मेजर, मेजर कहलाएँगे, कौन लोग माइनर कहलाएँगे, ठीक है, is to be deemed not to have attained his majority, ठीक है। तो माइनर वो है जो इंडियन मेजॉरिटी एक्ट के तहत अभी तक मेजॉरिटी उसने हासिल नहीं की है। मेजॉरिटी का मतलब माइनर मेजर नहीं, यहाँ पर ये माइनॉरिटी मेजॉरिटी नहीं है, मेजॉरिटी मतलब एक तरह से 18 के अबव और 18 के नीचे वाला माइनर मेजर है। Registered medical practitioner RMP, doctor की बात हो रही है, इस केस में आरएमपी कौन कहलाएगा? Means a medical practitioner who possess any recognised medical qualification, ठीक है। अब तुम लोग सोचोगे इसकी डेफिनेशन हम पहले कर चुके हैं, नहीं, सुनो यहाँ पर, यहाँ पे कुछ चीजें स्पेशल होंगी। जो आरएमपी होगा, एक तो वो आरएमपी होगा क्लॉज, अ, क्ला-, मेडिकल के उसके पास क्या होगा, क्वालिफिकेशन होगा ही, जैसे कि क्लॉज एच में कहा गया of section 2 of the Indian medical council act में, उसके अकॉर्डिंग आरएमपी होगा ही होगा। साथ साथ में whose name has been entered in a state medical register and who has such experience, ठीक है, यहां तक बातें कॉमन होगी। पुराना जो एमपी की, आरएमपी की डेफिनेशन थी कि वो रिकॉग्नाइज्ड मेडिकल क्वालिफिकेशन होगी उसके पास, साथ साथ में स्टेट मेडिकल रजिस्टर में उसका नाम होगा। लेकिन एक्स्ट्रा क्या होगा, जो डॉक्टर अबॉर्शन करेगा उसमें एक्स्ट्रा क्या होगा, उसको एक्सपीरियंस होना चाहिए और ट्रेनिंग होनी चाहिए उसके पास गायनेकोलॉजी और ऑब्स्टेट्रिक्स। गायनेकोलॉजी मतलब फीमेल की जो बीमारियां होती हैं या फीमेल को गायनेकोलॉजी समझते हैं, गायनेकोलॉजिस्ट कौन सा होता है, जो भी प्रेगनेंसी को लेकर के जो डॉक्टर होते हैं, ठीक है, या ऑब्स्टेट्रिक्स यानी कि जो डिलीवरी को लेकर के काम करते हैं, उसको लेकर के उसके पास एक्सपीरियंस और ट्रेनिंग होनी चाहिए as may be prescribed by the rules made under this act, ठीक है ना। तो इस, ये दोनों ट्रेनिंग होनी चाहिए, यही रूल प्रिस्क्राइब किए गए हैं इस एक्ट के अंदर।
अब ये कहानी समझ में आ गई। डॉक्टर के पास ये इंपॉर्टेंट है, एक्सपीरियंस होना चाहिए, केवल साधारण आरएमपी नहीं होगा। ओके, नो टर्मिनेशन ऑफ, कहां पर होगी टर्मिनेशन, pregnancy टर्मिनेटेड, प्लेस कौन सी जगह है? अब आप किसी भी क्लिनिक में नहीं कर सकते, वहां पे सारी फैसिलिटीज होनी चाहिए, सारी फैसिलिटीज नहीं होंगी तो बस उसी को यहां पे समझाया जा रहा है। No termination of pregnancy shall be made, किसी भी प्रकार की pregnancy टर्मिनेट नहीं होगी in accordance with this act at any place other than, ठीक है, जो टर्मिनेशन होनी है वो किसी भी दूसरी प्लेस में नहीं होगी, और हॉस्पिटल एस्टैब्लिश्ड और मेंटेन्ड बाय गवर्नमेंट, ठीक है, अदर देन यानी कि इनके अलावा कहीं और नहीं होगी। पहला एक हॉस्पिटल होना चाहिए जो कि स्टैब्लिश किया गया है, मेंटेन किया जा रहा है गवर्नमेंट के द्वारा, यानी कि गवर्नमेंट हॉस्पिटल में अबॉर्शन होगा, या a place for the time being approved, या कोई ऐसी जगह जिससे कुछ उस समय के लिए अप्रूव किया गया है for the purpose of this act by the government, इस एक्ट के द्वारा इस काम के लिए टर्मिनेशन ऑफ pregnancy के लिए उसे अप्रूवल मिला हुआ है। तो इन्हीं दो जगह पर क्या होगा, टर्मिनेशन ऑफ pregnancy होगी। No termination of pregnancy shall be made, और कहीं पर भी टर्मिनेशन ऑफ pregnancy नहीं होनी चाहिए। बात समझ में आ रही है? जहां पे अप्रूवल है या जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल के वहीं पे होगा, अदरवाइज कहीं और नहीं होगा। क्लियर है? तो ये बेटा फिर कह रहा हूं मैं, जो मैं हिंदी बोल रहा हूं उसको समझें, इसी हिंदी को आप डायरेक्ट बात, जैसे यहां पर जो ये लैंग्वेज लिखी हुई है ना, अब देखो यहाँ लैंग्वेज समझने में कई बार दिक्कत आती है। क्या बोल रहा है, no termination of pregnancy shall made, इसका मतलब हो गया कोई भी pregnancy टर्मिनेट नहीं की जाएगी in accordance with the act at any place other than, act के अकॉर्डिंग किसी और जगह पे अदर देन। तो ठीक है, तो लिखने का तरीका होता है, इसको तुम साधारण ले सकते हो कि कोई भी no termination of pregnancy will take place other than this place, इस तरह से लिख सकते हो साधारण भाषा में अपने, ठीक है ना। लीगल अबॉर्शन का क्या मतलब है? लीगल अबॉर्शन से क्या मतलब है? Termination is performed by registered medical practitioner assisted in at least, ठीक है ना। लीगल अबॉर्शन का मतलब क्या है कि जब टर्मिनेशन परफॉर्म किया जाता है एक रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर के द्वारा, कंडीशन क्या है, जो कम से कम 25 MTP परफॉर्म कर चुका हो कम से कम, एंड डिग्री, और उसके बाद डिग्री होनी चाहिए in obstetrics and gynaecologist OBG में बाय the act, है ना। असिस्ट कर चुका होने का मतलब ये नहीं कि 25 करा चुका हो, मतलब किसी सीनियर डॉक्टर के अंडर में 25 MTP करा चुका हो, मतलब हेल्प कर चुका हो उसमें, वही करेगा। Termination is done, termination is done at the place approved under the act. Termination वही होगा जो जगह अप्रूव की गई है एक्ट के द्वारा। Termination done for condition and within the gestation week prescribed by the act. Termination की जाएगी उन कंडीशन में और with in the gestation week, जो 24 वीक था ना उसी के अंडर की जाएगी, उससे बाहर नहीं होगी, ठीक है ना। The abortion has to be reported to the director of health service of the state. अगर अबॉर्शन हो रहा है उसे रिपोर्ट किया जाएगा director of health service of the state. ये सब लीगल हो, ये सब कार्रवाई है बेटा। अगर आप कहीं पर देखते हैं इलीगल हो रहा है और अगर आप रिपोर्ट कर दें, उस हॉस्पिटल की, उस क्लिनिक की चली जाएगी लाइसेंस, ठीक है। <laughs> आगे आते हैं इंडिकेशंस। इंडिकेशन का मतलब है कब कब किन किन हालात में, वेरी इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन आने की संभावना है, है ना। कब कब किन किन हालात में मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ pregnancy की जा सकती है, एक्ट हमको किन किन हालातों में ये परमिशन देता है। Women whose physical and mental health were endangered by the pregnancy, ठीक है। अच्छा पहला हो गया ये, ये नंबरिंग गलत हो गया। किसी वुमेन की फिजिकल और मेंटल हेल्थ खतरे में पड़ गई है pregnancy की वजह से, ऐसा कई बार होता है, प्रेग्नेंट मतलब महिलाएँ प्रेग्नेंट हो जाती हैं लेकिन pregnancy की वजह से उनकी कुछ मेंटल हेल्थ या फिजिकल हेल्थ को दिक्कत हो सकती है, तो ऐसे केस में अबॉर्शन किया जाएगा। क्योंकि जो रूल क्या कहता है, जो जान ऑलरेडी ऐसे लेडी है 20-25 साल की होगी, जो ऑलरेडी यंग है, लाइव है, और एक बच्चा जो अब आएगा, ठीक है ना, तो वो आया नहीं है जिंदगी में, तो दो जिंदगियों में जब कंपैरिजन किया जाता है तो इस जिंदगी को प्रेफरेंस दी जाती है जो पहले से एग्जिस्ट कर रही है, ठीक है। Women facing the birth of potentially handicapped और मालफॉर्म्ड चाइल्ड, अगर कोई वुमेन किसी मतलब, आ, फेसिंग द बर्थ ऑफ, ये बेटा लिखने का तरीका है, यानी सीधी बात ये हो गया, अगर किसी को, आ, पोटेंशियली हैंडीकैप्ड और मालफॉर्म्ड मतलब किसी को अपंग बच्चा होने की संभावना है, हाथ पैर लूला लंगड़ा हो जाता है ना कई बार होता है, जेनेटिक डिफेक्ट होते हैं, अगर ये डॉक्टर को बात पता चल गई है, फैमिली हिस्ट्री है, बच्चे अपंग पैदा हो सकते हैं, डॉक्टर ने जांच की और देखा कि बच्चा अपंग पैदा हो है, अपंग है, तो उस स्थिति में बच्चे को अबॉर्शन किया जा सकता है। रेप विक्टिम होते हैं, रेप हुआ है उसकी वजह से pregnancy हुई है तो अबॉर्शन हो सकता है। Pregnancies in unmarried girls, देखो अभी बात चल रही है, अगर कोई अनमैरिड गर्ल है उसको pregnancy हो गई है अंडर द एज ऑफ 18 और वो 18 से नीचे है, with the consent of the guardian, तो उस स्थिति में गार्जियन की कंसेंट से, माँ बाप की कंसेंट से अबॉर्शन हो सकता है। Pregnancy that are result of failure in contraception, या ये बात आ गई किसके लिए, कपल्स के लिए। कपल्स शादी हो गई है, एक बच्चा है, अभी एक ही साल का हुआ है, कॉन्ट्रासेप्शन फेल हो गया, pregnancy लेडी क्या होगी, प्रेग्नेंट हो गई, तो उस स्थिति में क्या होगा, ये तो कपल है, मैरिड कपल है, तो जाएँगे डॉक्टर को बोलेंगे भाई ऐसी कंडीशन है, तो वहां पे हो जाएगा, ये लीगल है, ठीक है ना। ये तीन ऊपर की जो 1 2 3 4, ये चार स्थिति ऐसी है जो क्रिटिकल होती है, ये नॉर्मल है, कपल्स में जो शादी हो गई वहां कोई प्रॉब्लम नहीं होती ज्यादा, वहां सिंपल लोग चले जाते हैं, हो जाता है।
Now salient feature of amendment. अब जो अमेंडमेंट है, ठीक है, तो ये अपना ऊपर का कब हो सकती है, लीगल अबॉर्शन क्या है, कौन सी जगह होनी चाहिए, ये सब क्या अपना बेसिक अंडरस्टैंडिंग में आ जाता है। अब जो अपने पास अमेंडमेंट आया है 2020, है ना, 2021 में लागू हो गया था, तो उसके कुछ सैलेंट फीचर की बात करें हम लोग, तो क्या कह रहा है, the Rajya Sabha has approved the medical termination of pregnancy amendment bill 2021 to amend the medical termination of pregnancy act 1971। Rajya Sabha ने अप्रूव कर दिया था, ठीक है, आ, कि जो 1971 में MTP act पास हुआ था उसमें कुछ अमेंडमेंट करने हैं, 2021 में अप्रूव हो गया था, ठीक है। The bill was approved in Lok Sabha, Lok Sabha में पहले अप्रूव हो गया था 2020 में। तो ये कई बार बच्चों को कंफ्यूजन होती है कि सर 2020 लिखें कि 2021 लिखें, ठीक है ना। तो एक्चुअली लोकसभा में पहले पास हो गया तो इसको 2020 बोल देते हैं, कुछ लोग 2021 भी बोलते हैं, तो कंफ्यूजन नहीं है इसमें, ठीक है ना। कभी ऐसा अगर मान लो क्वेश्चन आ जाता है कि अमेंडमेंट कब हुआ है, तो तुम लोग कंफ्यूज मत करना, आंसर्स में बाकायदा लिख के आना कि लोकसभा में 17 मार्च 2020 में हुआ था और राज्यसभा में 2021 में हुआ था। टीचर को मौका ही मत देना काटने का नंबर, ठीक है। <laughs> आगे आगे आते हैं। अब बेटा ये टेबल तुमको याद कर लेनी है बस अमेंडमेंट के लिए। अब देखो पहला amendment, in case of contraceptive failure, contraceptive couple है, मैरिड कपल है, कॉन्ट्रासेप्शन ले रहे थे, कॉन्डम वगैरह फट गया या कॉपर टी ने काम नहीं किया, उस केस में applied to married women, applied to married and unmarried women. अब ये अनमैरिड वुमेन पे भी अप्लाई हो गया, क्यों? क्योंकि अब क्या हो गया है कि अगर जैसे आजकल क्या है, लिव इन रिलेशनशिप में लोग रहते हैं, ठीक है ना, आप 18 के ऊपर हो गए हैं, लिव इन रह रहे हैं, आप म्यूचुअल कंसेंट है, मतलब शादी नहीं हुई है और म्यूचुअल कंसेंट से अगर आप फिजिकल हो रहे हैं तो वो लीगल है, अब उसमें कोई दिक्कत नहीं है। उस केस में आप कॉन्ट्रासेप्शन यूज कर रहे थे और वो कॉन्ट्रासेप्शन फेलियर हो गया है, ठीक है ना, तो इसीलिए अब ये मैरिड, पहले केवल मैरिड वुमेन के लिए था, अब ये मैरिड और अनमैरिड दोनों के लिए हो गया। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं समझ रहे हैं बात को, चीजें मॉडर्नाइजेशन की तरफ हो रही है, लिव इन रिलेशनशिप बहुत ज्यादा बढ़ रहा है, शादी से पहले जो लिविंग, अ, रिलेशनशिप में रहते हैं, तो इसीलिए यहां पर अब अनमैरिड को भी काउंट किया गया है। जेस्टेशनल एज लिमिट, जेस्टेशनल होता है जो बच्चा जब गर्भ धारण कर लेता है, पेट में आ जाता है, तो कितने महीनों तक बच्चे को गिराया जा सकता है, उसके बाद उसको नहीं गिराएंगे। तो पहले 1971 में क्या था, 20 वीक तक था, उसके बाद मां की, अ, सेहत को खतरा हो सकता था तो नहीं करते थे। लेकिन अब क्या है, चीजें एडवांस हो गई हैं, टेक्नोलॉजी एडवांस हो गई है, तो 24 वीक तक क्या कर सकते हैं, बच्चे को गिरा सकते हैं फॉर वल्नरेबल वुमेन। वल्नरेबल मतलब कि अगर बच्चा नहीं गिराया तो उस वुमेन को वल्नरेबल है वो, कुछ दिक्कत हो जाएगी, तो 24 वीक तक बच्चे को गिराया जा सकता है। अब अमेंड होके आ गया है। Doctors opinion required before termination. पहले क्या था, 1971 के एक्ट में एक डॉक्टर की ओपिनियन, एक डॉक्टर की ओपिनियन राय चाहिए होती थी अगर जो बच्चा 12 वीक का ही है जो गर्भ में रुका हुआ, दो डॉक्टर की राय चाहिए होती थी अगर 20 वीक का है। अब ये टाइम पीरियड बढ़ा दिया है, अगर बच्चे को गर्भ में ठहरे हुए मात्र 20 वीक हुए हैं, एक डॉक्टर की सलाह से काम हो जाएगा, और अगर 24 वीक हो चुके हैं तो दो डॉक्टर्स की सलाह लेनी पड़ेगी, ठीक है। Breach of women's confidentiality, breach of women confidentiality मतलब कि जो वुमेन, अ, टर्मिनेशन कराने आई है, अबॉर्शन कराने आई है, उसकी कॉन्फिडेंशियलिटी वो लीक नहीं होनी चाहिए, कौन थी, कहां से आई थी, क्या था, क्योंकि डॉक्टर के पास पूरा रिकॉर्ड होता है, उसको आप किसी को नहीं बताएंगे अनटिल अनलेस, तब तक नहीं बताएंगे जब तक कि कानूनी तौर पर ना कहा जाए, है ना। कई बार कुछ केस हो जाते हैं, बताना पड़ता है कौन था, कहां से आया करके। तो फाइन है बेटा यहां पर, आ, टेन थाउजेंड I think हजार रुपए का फाइन है ये, ठीक है। एंड फाइन और इंप्रिजनमेंट दोनों है, ठीक है। In case of fetal abnormality, अगर मान लो केस ऐसा है कि जो बच्चा है वो एबनॉर्मल है, अपंग है, बच्चा कैसा है, अपंग है, तो पहले क्या था उस केस में भी पुराने वाले में 20 वीक्स की लिमिट थी, लेकिन अब जो है नया जो अमेंडमेंट आ गया उसमें कोई लिमिट नहीं है। 7-8 महीने तक अगर पता चल रहा है कि बच्चा अपंग है तो विद प्रिकॉशन बच्चे को गिराया जा सकता है, ठीक है। कॉजिंग मिसकैरेज, ठीक है ना, ओके। आ, अगर मिसकैरेज कराया जाता है, ठीक है ना, तो जेल है और फाइन है, जेल और फाइन है वो अभी मिसकैरेज मतलब जानबूझ करके, ठीक है। अबॉर्शन मतलब मिसकैरेज कराया जा रहा है उस केस में, ये सारी कंडीशंस हैं। अबॉर्शन पोस्ट सेक्स डिटर्मिनेशन, अगर आपने सेक्स पता करवा लिया है कि गर्भ में बच्चा लड़की है या लड़का है, पोस्ट सेक्स डिटर्मिनेशन, और उसके बाद आप बच्चे को अबॉर्ट करवा रहे हैं, तो दोनों में इंप्रिजनमेंट जेल है, ठीक है, पहले भी और अब भी। तो ये दो चीजें ऐसी हैं जिनमें कोई चेंजेस नहीं आए हैं, बाद बाकी सब में क्या है, चेंजेस आ चुके हैं, ठीक है। हम्म, ओके। अब इसी चीज को यहां पर क्या है, सैलिएंट फीचर ऑफ अमेंडमेंट लिख दिया है, enhancing the upper gestation limit from 20 to 24 week for special categories, ठीक है, of women which will be defined in the amendment of the MTP rules would be include survivor of the rape, इसके अंदर रेप सर्वाइवर भी इंक्लूड है, victim of incest and other vulnerable women like differently abled women, minors, कोई माइनर है या ऐसी वुमेन्स हैं जो डिफरेंटली एबल्ड हैं, अपंग वगैरह हैं, तो उस केस में क्या है, इसको 2024 कर दिया गया है। रेप विक्टिम है तो उस केस में 2024 कर दिया गया है, ठीक है। तो जो ऊपर टेबल में है वही चीज यहाँ पर है, ओपिनियन, ठीक है। पहले क्या थी, ओनली वन आरएमपी की ओपिनियन की जरूरत थी अप टू 20 वीक तक, फिर उसके बाद कितनी है, दो आरएमपी की जरूरत पड़ेगी 20 से 24 वीक का। तो वही जो टेबल में लिखा हुआ है वो यहाँ पे लाइंस में मैंने लिख दिया है। Upper gestation limit not apply in case of substantial fetal abnormalities, अगर फीटल एबनॉर्मल है तो कोई लिमिट नहीं है, बच्चे को कहीं भी गिरा सकते हैं, ठीक है। Okay, name and the other particular of women whose pregnancy has been terminated shall not be revealed, उसका खुलासा नहीं किया जाएगा कि किस वुमेन की प्रेगनेंसी को टर्मिनेट किया गया है, ठीक है। Except to a person authorised in any law for the time being in force, except a person authorised in any law, ठीक है ना। केवल उसको बताया जाएगा कि जो लॉ अकॉर्डिंग लॉ, मान लो पति है, माँ बाप है, अकॉर्डिंग लॉ, ठीक है ना, या कानून के तहत कहीं किसी को बताना होगा तो बताया जाएगा। The ground of failure of contraceptive has been extended to the women and her partner. अगर कॉन्ट्रासेप्टिव फेलियर हो रहा है तो वुमेन और उसके पार्टनर पर सारी चीजें छोड़ दी गई हैं, आपको करवाना है कि नहीं करवाना है, ठीक है। तो जो ऊपर लिखा गया तो ये अमेंडमेंट बेटा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर ये जो अमेंडमेंट है यहाँ पर काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ बताया मैंने इंडिकेशंस और अमेंडमेंट, ये दो क्वेश्चंस काफी इंपॉर्टेंट है, इनको अच्छे से आप करेंगे, ठीक है। बात बाकी इसमें चैप्टर में कुछ नहीं है और ये अपना चैप्टर पूरा खत्म हो जाता है। छोटू मोटू सा चैप्टर था, पढ़ना है बेटा, रिवाइज करना है, ठीक है। सारे जो पीडीएफ है उसके लिंक नीचे दे रहा हूं मैं, फिर कह रहा हूं कुछ बच्चों को दिक्कत होती है, जो मेरा नीचे हेडिंग होती है ना उस पर क्लिक करेंगे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुल जाता है, वहां पे लिंक मिल जाएगा। ये मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आती है तो। ये ऐप है, इसका काफी सारे बच्चे यूज कर रहे हैं, फायदा उठा रहे हैं इसका, आप, आप भी इसका फायदा उठा सकते हैं, ठीक है ना। बात बाकी सबसे जरूरी चीज जो है, पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो। All the best.